Hello dear students, welcome to Magnet Brains. मैं संचिता जैन आप सभी की Social Science एजुकेटर आज के सेशन में लेके आई हूं आप सभी के लिए class 9 की सामाजिक विज्ञान में अर्थशास्त्र यानी कि economics के चैप्टर नंबर 2 के most important question answer. Chapter number 2 जिसका नाम है sansadhan ke roop me log. ये चैप्टर मैंने आपको कई सारे पार्ट्स में पढ़ा दिया है, छोटे-छोटे वीडियो के माध्यम से हर एक टॉपिक को कवर किया गया है, यानी कि बहुत ही क्रिस्प कंटेंट के साथ, शॉर्ट कंटेंट के साथ डिटेल में हर चीज आपको बहुत अच्छे से समझाई गई है। अगर बाकी के वीडियोस नहीं देखे हैं, चैप्टर नहीं पढ़ा है तो जल्दी से जाइए और बाकी के वीडियोस को भी देख लीजिए। इसके बाद इसके NCERT सॉल्यूशंस और मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन भी मैंने करा दिए हैं। अब बारी आती है मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आंसर की। तो शुरू करने से पहले आप सभी से रिक्वेस्ट है कि जल्दी से जल्दी और ज्यादा से ज्यादा आज के सेशन को आप सभी लाइक कर दें, शेयर कर दें, साथ ही साथ चैनल को सब्सक्राइब भी कर दें, क्योंकि मैग्नेट ब्रेन्स प्रोवाइड कराता है आपको क्लास 6 से लेके क्लास 12 तक के सारे courses free of cost, high quality education के साथ, फुली ऑर्गेनाइज कंप्लीट कोर्स के साथ। हमारे पास आपके लिए कई सारे टॉप कोर्सेज हिंदी और इंग्लिश दोनों मीडियम में अवेलेबल हैं। cbse बोर्ड के साथ साथ mp board, UP board, bihar board, Delhi board, Rajasthan board के सिलेबस को भी कंप्लीट कराया जाता है। कई सारे स्पेशल कोर्सेज भी हैं, वैदिक maths, crash course, spoken English, और सारी चीजें एक ही प्लेटफॉर्म पर फ्री ऑफ कॉस्ट आपके लिए अवेलेबल हैं। यानी कि किसी भी कोर्स को पढ़ने के लिए आपको किसी भी सब्सक्रिप्शन को परचेस करने की जरूरत नहीं है। अगर आपको ई बुक्स और नोट्स की भी आवश्यकता है, वीडियो के डिस्क्रिप्शन में एक लिंक दी गई है, उस लिंक पर जाना है, क्लिक करना है, सारी जानकारी मिल जाएगी। तो चलिए शुरू करते हैं आज का ये सेशन आपके लाइक और शेयर के साथ। <coughs> हाँ, पैटर्न क्या होगा, सबसे पहली बात तो ये आती है, मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आंसर की बात हो रही है तो तीन तरीके से हम आज के सेशन को करने वाले हैं। अति लघुत्तरीय प्रश्न, लघुत्तरीय प्रश्न और आखिरी में होंगे दीर्घ उत्तरीय प्रश्न, और टोटल 20 क्वेश्चन आपको कराए जाएंगे। ऑल राइट, क्लियर है? यानी कि जिस प्रकार से आपके एग्जाम में क्वेश्चन पेपर में सवाल आते हैं उसी तरीके से हर एक सवाल को सॉल्व कराया जाएगा। मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन भी आते हैं, वो सेशन मैंने करा दिया है और उस सेशन में 30 मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन कराए हैं एक चैप्टर के, यानी कि हर एक चैप्टर के जितने भी आपके Social Science में विषय हैं, चारों विषयों में जितने भी चैप्टर्स हैं, हर एक चैप्टर के 30 मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन आपको कराए जा रहे हैं। ऑलराइट, और यहाँ हम अति लघुत्तरी, लघुत्तरी, दीर्घोत्तरी तो करेंगे, यानी कि एग्जाम में जिस तरीके से क्वेश्चन आते हैं हर उस तरीके के क्वेश्चन को हम करने वाले हैं। शुरू करते हैं आज का पहला सवाल।
मानव पूंजी से आपका क्या अभिप्राय है? ह्यूमन कैपिटल आप किसे कहेंगे, बता दो जल्दी से। मानव पूंजी से आपका क्या अभिप्राय है? देखा जाए, चलिए ह्यूमन कैपिटल किसे कहते हैं, कौन-कौन सी चीजें आती हैं देखें तो मानव पूंजी कौशल और उसमें निहित उत्पादन के ज्ञान का स्टॉक है। मानव पूंजी किसे कहते हैं? व्यक्ति के पास उस काम को करने का स्किल होना चाहिए, ठीक है, उस काम को करने का कौशल होना चाहिए और जो काम वो कर रहा है उसका ज्ञान भी होना चाहिए। यानी कि मानव को किसी भी काम करने के लिए किसकी आवश्यकता है? भाई नॉलेज की आवश्यकता है, नॉलेज यानी कि ज्ञान की आवश्यकता है। उसके बाद कौशल की बात हुई है, स्किल होना ही चाहिए, दो बातें हुई हैं। और उसके बाद, उसके बाद एक और आवश्यकता होती है हेल्थ की, ठीक है। अगर मनुष्य की हेल्थ अच्छी है, ठीक है, तो वो अपने नॉलेज और अपनी स्किल के दम पर कोई भी काम कर सकता है। यानी कि दो बातें यहाँ पर मुख्य रूप से हमें देखने को मिलती हैं, एक है आपकी शिक्षा और एक है आपका स्किल। कैसे बढ़ेगी आपकी? नॉलेज से, ठीक है। और यानी कि शिक्षा आपकी कैसे बढ़ती है, शिक्षा के दम पर आपको क्या प्राप्त होता है? स्किल प्राप्त होती है, नॉलेज प्राप्त होता है और हेल्थ यानी कि स्वास्थ्य की आवश्यकता होती है, ठीक है। ऑल राइट, क्लियर हो गई बात। तो मानव पूंजी कैसे बढ़ती है, मानव पूंजी में कौन-कौन सी बातें शामिल होती हैं, क्लियर। चलिए चलते हैं अगले सवाल की तरफ। क्वेश्चन नंबर टू है, मानव पूंजी के निर्माण में शिक्षा की भूमिका क्या होती है? अभी हमने जाना कि शिक्षा और स्वास्थ्य दो महत्वपूर्ण मानव पूंजी होती हैं, मानव पूंजी का निर्माण इन्हीं के दम पर होता है। अब शिक्षा का क्या रोल होता है, शिक्षा की क्या भूमिका होती है मानव पूंजी में, जान लेते हैं इसको भी। शिक्षित व्यक्ति अधिक कुशल और उत्पादक होते हैं, यही भूमिका होती है। व्यक्ति शिक्षित है, ठीक है, इंजीनियरिंग का काम करना है व्यक्ति को, इंजीनियर बनना है, ठीक है, कोई भी काम है, मान लो कंप्यूटर पर वो काम करता है, कंप्यूटर साइंस इंजीनियर है। अब अगर उसे उस चीज़ का नॉलेज नहीं है, वो चीज़ें उसने नहीं सीखी, ठीक है, टेक्निकल लैंग्वेजेस उसने नहीं सीखी, तो क्या वो उस काम को कर पाएगा? नहीं कर पाएगा। किसके दम पर कर पाएगा? शिक्षा के दम पर कर पाएगा। एक डॉक्टर है, ठीक है, पेशे से डॉक्टर है, लेकिन डॉक्टर बनने के पहले उसने डॉक्टरी की पढ़ाई पढ़ी होगी, चाहे उसने एमबीबीएस करी हो, बी एम एस करी हो, बी एच एम एस करी हो, जो भी उसने किया हो, चाहे वो डेंटिस्ट हो, जो भी उसने किया हो, बी डी एस करी हो, लेकिन शिक्षा तो ग्रहण करी। तो शिक्षा के दम पर ही एक व्यक्ति पर्टिकुलर क्षेत्र में कुशल और उत्पादक बन पाता है, यानी कि स्किल्ड और प्रोडक्टिव बन पाता है, यही भूमिका होती है। क्लियर है? अब यहाँ पर कहा है कि शिक्षित व्यक्ति अधिक उत्पादक और कुशल होते हैं, ज्यादा उत्पादक और ज्यादा कुशल होते हैं किनके कंपैरिजन में? अशिक्षित के कंपैरिजन में, जो शिक्षित नहीं है उनकी बात कही जा रही है, ठीक है। तो अशिक्षित व्यक्तियों के कंपैरिजन में शिक्षित व्यक्ति ज्यादा प्रोडक्टिव होते हैं, ज्यादा स्किल्ड होते हैं।
अब है क्वेश्चन नंबर थ्री, सन 2014 में भारत की जीवन प्रत्याशा क्या थी? बताओ भाई। सवाल तो ये भी उठ रहा होगा आपके दिमाग में कि ये जीवन प्रत्याशा होती क्या है, जीवन प्रत्याशा होती क्या है। सबसे पहले तो मैम ये बता दो, उसके बाद हम ये बता पाएंगे, या उसके बाद आप ये बताना कि सन 2014 में भारत की जीवन प्रत्याशा क्या थी। अगर चैप्टर पढ़ा होगा तो जीवन प्रत्याशा क्या होती है ये बात आपको पता होगी, ठीक है। चाहे आपने चैप्टर पढ़ा हो, एनसीईआरटी सॉल्यूशन आपने करे हो, वीडियो देखा हो, क्योंकि हर जगह मैंने हर एक चीज़ को डिटेल में शब्द सह एक एक शब्द के अनुसार समझाया है, वर्ड टू वर्ड हर चीज़ आपको समझाई गई है, ठीक है। देखा जाए तो सबसे पहले तो ये देख लेते हैं कि 2014 में भारत की जीवन प्रत्याशा कितनी थी, फिर उसके बाद देखेंगे कि जीवन प्रत्याशा आखिर होती क्या है। जीवन प्रत्याशा थी 68.3 वर्ष। अब जीवन प्रत्याशा क्या होती है, सवाल ये उठता है। तो जीवन प्रत्याशा की हम बात कहें, एक व्यक्ति के जीवन जीने की औसत आयु, ठीक है। भारत की जीवन प्रत्याशा पूछी है, ठीक है, यानी कि किसी भी देश के नागरिक, भारत देश की बात है, यानी कि भारत देश के नागरिक औसतन कितनी आयु तक जी पाते हैं, उनकी एवरेज एज कितनी होती है जीने की, ठीक है। तो भारत की जीवन प्रत्याशा 2014 में 68.3 थी। अब बात पूछी गई कि जीवन प्रत्याशा होती क्या है, ठीक है। तो किसी देश के व्यक्तियों की जीवन जीने की औसत आयु, औसत आयु को क्या कहा जाता है? जीवन प्रत्याशा कहा जाता है। ऑलराइट, क्लियर है कहानी? अब देखें क्वेश्चन नंबर फोर है, अधिक जनसंख्या का एक सकारात्मक पहलू बताइए। अधिक जनसंख्या का एक सकारात्मक पहलू बताइए। अगर किसी देश की जनसंख्या ज्यादा है, ठीक है, तो उसमें क्या अच्छाई है? अभी तक हम ये देखते आए हैं कि जनसंख्या वृद्धि जहां ज्यादा है, जिस देश की जनसंख्या ज्यादा है वहां पर कई सारी समस्याएं पैदा होती हैं। लेकिन अब यहाँ पर क्या पूछा गया है, अधिक जनसंख्या का सकारात्मक पहलू बताइए। किसी देश की जनसंख्या ज्यादा है तो उसमें क्या अच्छाई है? देखें, सोचो, थोड़ा सा दिमाग लगाओ कि अगर किसी देश की जनसंख्या ज्यादा है तो क्या अच्छाई है। देख लेते हैं। अधिक जनसंख्या में, सुनो भाई, अधिक जनसंख्या में शिक्षा, प्रशिक्षण, स्वास्थ्य में निवेश कर अधिक मानव पूंजी का निर्माण किया जा सकता है। जितने ज्यादा मानव होंगे उतने ज्यादा अपन मानव पूंजी का निर्माण कर सकेंगे। कैसे? हर एक व्यक्ति को शिक्षित किया जाए, हर एक व्यक्ति को स्वस्थ रखा जाए। अधिक जनसंख्या में ज्यादा से ज्यादा लोगों को शिक्षित किया जाए, ज्यादा से ज्यादा लोगों को ट्रेनिंग दी जाए अलग अलग चीजों की, और स्वास्थ्य में निवेश किया जाए यानी कि इन्वेस्टमेंट किया जाए। कहाँ कहाँ? एजुकेशन, ट्रेनिंग और हेल्थ में। तीन बातें कही गई हैं, एजुकेशन, ट्रेनिंग और हेल्थ में। तीन चीजों में इन्वेस्टमेंट करना है और जितनी ज्यादा जनसंख्या होगी उतने ज्यादा लोगों में आप इन्वेस्टमेंट करोगे तो आपकी ह्यूमन कैपिटल ज्यादा बढ़ेगी और जहां मानव पूंजी का विकास होगा तो देश का आर्थिक विकास होगा। यानी कि अधिक जनसंख्या है तो आप अधिक से अधिक जनसंख्या को पढ़ाओ, उसको स्वस्थ रखो, इन चीजों में इन्वेस्टमेंट करो। ये जिम्मेदारी किसकी होगी? हमारे देश की सरकार की जिम्मेदारी होगी, ठीक है। और सरकार की जिम्मेदारी तो होगी, ठीक है, मानी बात, सरकार कई सारे अभियान यानी कि कैंपेन भी चलाती है, कई सारी पॉलिसीज भी चलाती है, योजनाएं चलाती है, नीतियां चलाती है, लेकिन क्या हर व्यक्ति उस नीति का, योजना का या पॉलिसी का या प्लान का जो है फायदा उठा पाता है, उपयोग कर पाता है, उनके बारे में जागरूक रहता है? अगर जागरूक रहता भी है, पता भी है, तब भी वो उन चीजों का उपयोग कर रहा है। सबसे बड़ी बात ये होती है, हर देश की सरकार अपने देश के विकास के लिए सब कुछ करती है, लेकिन आपको भी जागरूक रहना होगा ताकि सरकार द्वारा चलाई गई योजनाओं का लाभ आप तक पहुंचे। ऑलराइट, तभी उस देश में एक विकसित मानव पूंजी का निर्माण हो सकता है और वो देश आर्थिक विकास कर सकता है। ऑलराइट, क्वेश्चन नंबर फाइव है, समाज में कार्यरत ऐसे दो व्यक्तियों का उदाहरण दीजिए जिन्हें मानव पूंजी कहा जाता है। अभी तक हमने क्या जाना था, मानव पूंजी होती क्या है, कौन कौन से एलिमेंट्स होते हैं। अब क्या पूछा गया है, एग्जाम्पल पूछा गया है मानव पूंजी का। ऐसे दो व्यक्तियों का उदाहरण बताइए जिनके पास मानव पूंजी है या जिन्हें आप कह सकते हो कि इनके ये मानव पूंजी स्वयं है, सीधी बात, ठीक है। बताइए कमेंट करके। देखा जाए, समाज में कार्यरत ऐसे दो व्यक्तियों के उदाहरण दीजिए जिन्हें मानव पूंजी कहा जा सकता है। तो देखें, नाम है डॉक्टर और अध्यापक। डॉक्टर किस क्षेत्र में काम कर रहा है भाई? स्वास्थ्य के क्षेत्र में काम कर रहा है। एक अध्यापक है यानी कि टीचर, वो किस क्षेत्र में काम कर रहा है? शिक्षा के क्षेत्र में काम कर रहा है। अध्यापक को क्या कहा जाता है भाई? अभी आप पूछने ना लगो कि अध्यापक को क्या कहा जाता है, टीचर कहा जाता है, ठीक है, जो कि एजुकेशन में काम कर रहा है। और डॉक्टर हेल्थ में काम कर रहा है। एजुकेशन और हेल्थ यानी कि शिक्षा और स्वास्थ्य क्या है? मानव पूंजी है। क्लियर? चलो क्या कहानी है अब अगली। द्वितीय क्षेत्र में किन क्रियाओं को शामिल किया जाता है? बताओ जल्दी से, सेकेंडरी सेक्टर में किन क्रियाओं को शामिल किया जाता है? अर्थव्यवस्था के तीन क्षेत्र होते हैं, प्राथमिक, द्वितीयक और तृतीयक। तो तीसरे क्षेत्र में किसे शामिल किया जाता है?
देखा जाए तीसरे क्षेत्र में किन क्रियाओं को शामिल किया जाता है, तो इसका सही आंसर है, सॉरी द्वितीय क्षेत्र में, तो द्वितीय क्षेत्र में उत्खनन और विनिर्माण को शामिल किया जाता है। ठीक है, खनिज से जो भी, जो जमीन की खुदाई करके जो भी हमें चीजें प्राप्त होती हैं, मिनरल्स प्राप्त होते हैं और उनका कैसे यूज किया जाता है वो बात, और विनिर्माण यानी कि उद्योग, ठीक है, इसको शामिल किया जाता है। विनिर्माण का अर्थ क्या होता है? उद्योग। और दूसरा क्षेत्र कैसा क्षेत्र होता है? औद्योगिक क्षेत्र ही होता है। ऑलराइट, क्वेश्चन नंबर सेवन है, तृतीय क्षेत्र में शामिल आर्थिक क्रियाओं का संक्षेप में उल्लेख कीजिए। तीसरे क्षेत्र में, अर्थव्यवस्था के तीसरे क्षेत्र यानी कि सेवा क्षेत्र में कौन कौन सी आर्थिक क्रियाएं होती हैं, बता दो जल्दी से, बहुत ही आसान है। कई बार इसका एग्जाम्पल मैंने बताया है कि तीसरे क्षेत्र में, सेवा क्षेत्र में कौन कौन सी बातें आती हैं। देखा जाए, चलिए, तो तृतीय क्षेत्र में मुख्य रूप से व्यापार, परिवहन, संचार, बैंकिंग, बीमा, शिक्षा, स्वास्थ्य, पर्यटन आदि को शामिल किया जाता है। किस किस को शामिल किया जाता है? व्यापार, परिवहन, संचार, बैंकिंग, बीमा, शिक्षा, स्वास्थ्य, पर्यटन आदि को शामिल किया जाता है। ये सब क्या है? तृतीय क्षेत्र की गतिविधियां हैं, चाहे वो बिजनेस हो, ट्रांसपोर्टेशन हो, कम्युनिकेशन हो, बैंकिंग हो, बीमा हो, एजुकेशन हो, हेल्थ हो, टूरिज्म हो, ये सारी चीजें किसमें आती हैं? अर्थव्यवस्था के तीसरे क्षेत्र, यानी कि यहाँ पर बात हो रही है सेवा क्षेत्र की। ऑलराइट, चलिए क्वेश्चन नंबर एट है, गैर बाजार क्रियाओं से क्या अभिप्राय है? गैर बाजार क्रियाओं से क्या अभिप्राय है, बता दो। आर्थिक क्रियाओं का एक प्रकार है। आर्थिक क्रियाएं दो प्रकार की होती हैं, बाजार क्रिया और गैर बाजार क्रिया। गैर बाजार क्रिया क्या होती है, ये पूछा गया है आपसे। देखा जाए, चलिए, तो गैर बाजार क्रियाओं से अभिप्राय स्व उपभोग के लिए उत्पादन तथा कार्य करना है। क्या है? गैर बाजार क्रियाओं से अभिप्राय स्व उपभोग के लिए। स्व उपभोग का क्या मतलब है? स्वयं के उपयोग के लिए। स्व उपभोग का क्या मतलब है? स्वयं के उपयोग के लिए। स्वयं के उप-, उपयोग के लिए या उपभोग के लिए उत्पादन कार्य करना है। उदाहरण देखें, हम उदाहरण देख लेते हैं, कई सारे उदाहरण देख लेते हैं। ठीक है, एक तो ये बात हो गई, इस बात का मतलब ये हो गया। अब उदाहरण की बात करें तो किसान, किसान का उदाहरण लेते हैं। किसान स्वयं के लिए खेत में अनाज उगाता है।
किसान स्वयं के उपयोग के लिए खेत में अनाज उगाता है, किसका एग्जाम्पल है? स्वयं के उपयोग के लिए, स्वयं के लिए, स्वयं के खाने के लिए, अपने परिवार के लिए, जिससे उसे कोई आर्थिक, आर्थिक फायदा नहीं होने वाला, पैसा नहीं मिलने वाला। तो गैर बाजार क्रिया हुई, बाजार में जाके बेचेगा नहीं, उसका व्यवसाय नहीं करेगा, खुद के उत्पादन के लिए कार्य करेगा, तो ये क्या है? गैर बाजार क्रिया हो गई। एक और एग्जाम्पल देख लेते हैं, ये हो गया किसान का, और अब एग्जाम्पल देखते हैं शिक्षा का। एक शिक्षक अपने बच्चों को पढ़ाता है, एक शिक्षक अपने बच्चों को पढ़ाता है, अपने बच्चों को घर में पढ़ाता है, ये लिख लो, अपने बच्चों को घर में पढ़ाता है, ठीक है। अब एक शिक्षक है वो अपने बच्चों को पढ़ा रहा है, स्वयं के बच्चों को पढ़ा रहा है, मान लो उसके दो बच्चे हैं उनको पढ़ा रहा है, तो क्या होगा? क्या उसे पैसे मिलेंगे? नहीं मिलेंगे, ठीक है। तो ये क्या हो गई? गैर बाजार क्रिया। और अगर वही शिक्षक बाहर जाके स्कूल में पढ़ाता है, कोचिंग पढ़ाता है, तो उसको उसकी सैलरी मिलेगी, यानी कि ये कैसे, फिर वो कैसी क्रिया हुई? बाजार क्रिया हुई। तो एक शिक्षक अपने बच्चों को घर में पढ़ाता है, यानी कि ये एक गैर बाजार क्रिया हो गई। ऑलराइट, अगर किसान बाजार में बेचने के लिए भी अनाज उगाता तो वो कैसी क्रिया हो जाती? बाजार क्रिया हो जाती। लेकिन स्वयं के उपयोग के लिए, स्वयं के खाने के लिए अनाज उगाता है तो वो हो गई आपकी गैर बाजार क्रिया। ऑलराइट, चलिए अब क्या है क्वेश्चन नंबर नाइन, बाजार क्रियाओं से क्या तात्पर्य है बता दो जल्दी से। ये क्या देखा था? गैर बाजार क्रियाएं देखी थी, बाजार क्रियाओं से क्या मतलब है बता दो जल्दी जल्दी जल्दी। गैर बाजार क्रियाएं जान ली है, बाजार क्रियाओं से क्या मतलब है, इसके विपरीत ही बताना है आपको, जो अभी आपसे पूछा उसके जस्ट अपोजिट बताना है। बाजार क्रियाओं से क्या तात्पर्य है देखा जाए, चलिए देख लेते हैं। बाजार क्रियाओं में वेतन या लाभ के उद्देश्य से की गई वे क्रियाएं शामिल हैं जिनके लिए पारिश्रमिक का भुगतान किया जाता है। वेतन या लाभ के उद्देश्य से की गई क्रियाएं शामिल होती हैं कि जब आप वो काम करोगे, बाजार में जाके आप काम करोगे तो आपको सैलरी मिलेगी, प्रॉफिट मिलेगा, ठीक है। इसके उद्देश्य से अगर कोई क्रिया करते हो जिससे आपको पारिश्रमिक का भुगतान मिलता है, यानी कि आपने काम किया, आपको क्या मिलेगी? सैलरी मिलेगी, आपको वेतन मिलेगा, ठीक है, सीधी सी बात है। काम किया पैसे मिलेंगे, यानी कि बाजार क्रिया है। ऑलराइट, अगर वही काम अपने घर के लिए आप करते हो तो क्या वो क्रिया आ, बाजार क्रिया होगी? नहीं होगी। जैसे कि घर की महिलाएं अपने घर के सब काम करती हैं, अपने घर में मम्मी जो होती है सब काम करती हैं, पर क्या घर में काम करने के उन्हें पैसे मिलते हैं? नहीं। लेकिन वहीं अगर हम किसी व्यक्ति को <coughs> बाहर से काम करने के लिए बुलाएं अपने घर के काम के लिए, तो हमें उसे पैसे देना पड़ेगा कि नहीं देना पड़ेगा? आपको सफाई करने वाला चाहिए अपने घर में, तो आप क्या करेंगे? आप उसको पैसे देंगे क्योंकि वो आपके घर की सफाई करने के लिए आ रहा है। लेकिन आप स्वयं घर की सफाई करते हैं तो क्या आपको पैसे मिलेंगे? नहीं मिलेंगे। बस इतना सा फर्क है। ऑलराइट, तो ये बात हो गई बाजार क्रियाओं से क्या मतलब होता है। अब क्या सवाल है, बाजार में किसी व्यक्ति की आय के निर्धारक कोई दो घटक बताइए। क्या बताना है? बाजार में किसी व्यक्ति की आय के निर्धारक दो घटक बताओ। बता दो भाई जल्दी से, तेजी से आंसर आना चाहिए। देखें, देखा जाए, चलिए तो शिक्षा और कौशल। बाजार में किसी व्यक्ति की आय के निर्धारक के दो घटक बताइए। अगर व्यक्ति एजुकेटेड है, ठीक है, उसके पास उसकी एजुकेशन है, कोई शिक्षा है और काम करने की स्किल है, ठीक है, <coughs> तो आय प्राप्त होगी कि नहीं होगी? कोई व्यक्ति शिक्षित है और मान लो उस, उसको टीचिंग बहुत अच्छे से आती है, शिक्षा बहुत अच्छे से आती, पढ़ाना बहुत अच्छे से आता है उसे, ठीक है, तो जब वो पढ़ाएगा कहीं बाहर जाके तो उसे पैसे मिलेंगे कि नहीं मिलेंगे? कौशल, पढ़ाने की स्किल भी है उसके पास, यानी कि टीचर बनने के लिए सिर्फ नॉलेज होना जरूरी नहीं है, स्किल भी होनी चाहिए। सीधी सी बात है, क्लियर है? डॉक्टर बनने के लिए डॉक्टरी की पढ़ाई अकेले जरूरी नहीं है, उसके लिए प्रैक्टिस चाहिए और प्रैक्टिस से क्या आएगी? स्किल आएगी। क्लियर है बात? चलिए, तो 10 सवाल हो चुके हैं। 11वां सवाल है, भारत में स्कूली शिक्षा से संबंधित किसी एक सरकारी कार्यक्रम का नाम लिखिए। बता दो जल्दी से, भारत में स्कूली शिक्षा से संबंधित किसी एक सरकारी कार्यक्रम का नाम लिखिए। सरकारी कार्यक्रम यानी कि सरकारी योजना, किसी गवर्नमेंट पॉलिसी या गवर्नमेंट प्लान का नाम बताना है जिसने स्कूली शिक्षा के क्षेत्र में काम किया हो। देखें, सर्व शिक्षा अभियान, सर्व शिक्षा अभियान के तहत क्या काम किया गया था? यानी कि सार्वभौमिक शिक्षा का अधिकार दिया गया था। इसके तहत क्या अधिकार दिया गया था? सार्वभौमिक शिक्षा का अधिकार, सार्वभौमिक शिक्षा का अधिकार दिया गया था। ठीक है, इसमें लक्ष्य क्या निर्धारित किया गया था? इसमें लक्ष्य ये निर्धारित किया गया था कि 2010 तक 6 से 14 वर्ष तक के बच्चों को, 6 से 14 वर्ष की उम्र के बच्चों को निःशुल्क शिक्षा देना, और ये लक्ष्य प्राप्त करना था, निःशुल्क शिक्षा देना। और 2010 तक इसको लक्ष्य प्राप्त करना था कि जितने भी बच्चे भारत में हैं 6 से 14 साल तक के सभी शिक्षित होना चाहिए, साक्षर होना चाहिए, उनके लिए हमें निःशुल्क शिक्षा देनी है। ऑलराइट, एक और देखें, एक और सरकारी कार्यक्रम देखें, ये तो हो गया एक, ठीक है, एक तो ये हो गया। दूसरा चलाया था मध्यान्ह भोजन योजना, मध्यान्ह भोजन योजना, इसको क्या कहा जाता है? मिड डे मील सुना होगा आपने, एमडीएम, यानी कि mid day meal plan. Mid day meal plan क्या था भाई? मिड डे मील प्लान यानी कि बच्चे स्कूल आएंगे, बच्चों को दोपहर का भोजन उपलब्ध करवाया जाएगा और पोषण युक्त तो भोजन उपलब्ध करवाया जाएगा। उससे क्या होगा, बच्चे स्कूल आएंगे, उनको भोजन भी प्राप्त होगा और बच्चे तब तक स्कूल में रहेंगे जब तक उन्हें भोजन प्राप्त नहीं हो जाता। ठीक है, क्लियर। चलिए 11 सवाल हो चुके हैं। क्वेश्चन नंबर 12 और यहां से शुरू हो जाते हैं आपके लघुत्तरीय प्रश्नोत्तर। सवाल क्या कहता है, दूसरे संसाधनों की भांति ही जनसंख्या भी एक संसाधन है। एक स्टेटमेंट आपको दिया गया है कि जिस प्रकार से अदर रिसोर्सेस हैं, अदर रिसोर्सेस की तरह ही जनसंख्या यानी कि हमारे देश की पॉपुलेशन, हमारे देश के लोग एक रिसोर्स हैं। क्या आप इस कथन से सहमत हैं? अगर आप इस कथन से सहमत हैं, एग्री करते हैं तो स्पष्ट कीजिए। चलिए देख लेते हैं आंसर भी। देखें, हम इस कथन से सहमत हैं कि दूसरे संसाधनों की भांति जनसंख्या भी एक संसाधन है। ठीक है, बिल्कुल है, क्योंकि इस चैप्टर के टाइटल में ही है sansadhan ke roop me log, और जनसंख्या को आप शिक्षित करके उसके स्वास्थ्य पर ध्यान देके उसको मानव पूंजी में बदल सकते हो, एक संसाधन के जैसे आप उसे उपयोग में ला सकते हो। तो बिल्कुल हम इस कथन से सहमत हैं। एक बात तो हमने लिख दी, क्या पूछा था, क्या आप इस कथन से सहमत हैं? तो सबसे पहली बात तो वही लिखनी है आपको आंसर में। आंसर की शुरुआत कहां से करेंगे कि हाँ, हम इस कथन से सहमत हैं, दूसरे संसाधनों की भांति जनसंख्या भी एक संसाधन है। ऑलराइट, अब देखो स्पष्ट करना है, डिटेल में लिखना है, सारे रीजन बताने होंगे। पहला क्या है, जनसंख्या देश के उत्पादन का एक महत्वपूर्ण साधन भी है। बिल्कुल है, जनसंख्या नहीं हो, ठीक है, तो काम कौन करेगा? हाँ पता है, लोग हैं ही नहीं, सारी चीजें हैं, प्राकृतिक संसाधन हैं, ठीक है, लेकिन उनका यूज कौन करेगा? लोग करेंगे, जनसंख्या करेगी। कैसे करेगी वो जनसंख्या उन संसाधनों का उपयोग? जब वो शिक्षित होगी, जब वो स्वस्थ होगी। अब हम जैसे बात करें आदि मानव के जमाने की, ठीक है, कहा जाता है कि आदि मानव ने ही आग की खोज करी थी। कैसे करी थी? भाई दो पत्थरों को आपस में रगड़ा तो आग जल उठी, ठीक है, पहियों का आविष्कार भी उसी समय हुआ था, काफी सारी चीजें हुई थी। और अब देखें, अब हम देखें तो हमारे पास आग, आग जलाने के कितने सारे साधन मौजूद हैं। ठीक है, जंगलों से लेके यानी कि जंगलों से प्राप्त होने वाले पदार्थ से लेके आधुनिक चीजें भी आग जलाने के लिए उपयोगी हैं। कई सारी चीजें हैं हमारे पास, लिक्विड पेट्रोलियम गैस है, कई सारी चीजें हैं जिससे आग आसानी से जलाई जा सकती है। तो ये किसका परिणाम है? नए नए इनोवेशन का परिणाम है। व्यक्ति ने सीखा, सीख के व्यक्ति शिक्षित हुआ, शिक्षित हुआ तो उस चीज को एक प्रोडक्ट में उसने कन्वर्ट किया। किसके दम पर? अपनी स्किल के दम पर, अपने नॉलेज के दम पर। तो ये सारी चीजें किसके प्रयासों से संभव हो पा रही हैं? मानव के, जनता के, जनसंख्या के। क्या जानवरों के प्रयासों से संभव हो रही हैं? नहीं ना, इंसानों के प्रयासों से ही संभव है। तो जनसंख्या देश के उत्पादन का एक महत्वपूर्ण साधन हुई। ठीक है, अगली बात क्या है? शिक्षा प्रशिक्षण से मानव पूंजी का निर्माण किया जा सकता है। मानव पूंजी का निर्माण कैसे किया जा सकता है? शिक्षा से, प्रशिक्षण से। व्यक्तियों को शिक्षित करो, काम करने की ट्रेनिंग दो कि ये काम कैसे होता है, तथा जनसंख्या को मानव पूंजी में परिवर्तित कर उसे अधिक कुशल एवं उत्पादक बनाया जा सकता है। ठीक है, मानव पूंजी में कन्वर्ट कब करोगे उस जनसंख्या को? जब उस जनसंख्या को आप शिक्षित करोगे, उसकी स्वास्थ्य सुविधाओं पर आप ध्यान दोगे। और अगली बात क्या है? मानव पूंजी निर्माण भी भौतिक पूंजी निर्माण की भांति देश की उत्पादन शक्ति में वृद्धि करती है। भौतिक पूंजी की बात करें, भौतिक पूंजी क्या होती है? दो प्रकार की होती है ना भौतिक पूंजी। देखो, मानव पूंजी को अब भौतिक पूंजी से रिलेट करना है, ठीक है। मानव पूंजी के दो प्रकार कौन कौन से थे? एक तो है शिक्षा और एक है स्वास्थ्य। और भौतिक पूंजी में हमने कौन कौन सी बातें जानी थी? भौतिक पूंजी की बात करें तो भौतिक पूंजी में स्थायी पूंजी और कार्यशील पूंजी, स्थायी पूंजी और कार्यशील पूंजी। ठीक है, स्थायी पूंजी में क्या जाना था भाई? भूमि है, भवन है, मशीन है, औजार है। कार्यशील पूंजी में क्या जाना था हमने? कार्यशील पूंजी की बात करें तो नगद पैसा, कच्चा माल यानी कि रॉ मटेरियल। ऑलराइट, क्लियर हो रही है बात? तो यहाँ पर अगली लास्ट बात क्या कही गई आखिरी पॉइंट में कि मानव पूंजी निर्माण भी भौतिक पूंजी निर्माण की भांति देश की उत्पादन में वृद्धि करता है। अब इन सब चीजों का उपयोग कौन करेगा? चाहे वो स्थायी पूंजी हो, भूमि हो, भवन हो, हथियार हो, औजार हो, मशीनें हो, कच्चा माल हो, नगद पैसा हो, कौन उपयोग करेगा? मानव उपयोग करेगा। कैसे उपयोग करेगा? अपने शिक्षा और स्वस्थ शरीर के दम पर उपयोग करेगा। ऑलराइट, क्लियर है बात?
अगला पॉइंट क्या है? मानव पूंजी निर्माण का देश के विकास एवं समृद्धि में महत्वपूर्ण योगदान है, अतः दूसरे संसाधनों की भांति ही जनसंख्या भी एक संसाधन है। कंक्लूजन लिख दिया लास्ट में। पहली लाइन क्या लिखी थी कि हाँ हम इस कथन से सहमत हैं, जो कथन है वो लिख दिया। क्यों सहमत हैं वो तीन बातें भी हमने बता दी। अब हमने लास्ट में कंक्लूजन भी लिख दिया कि इससे स्पष्ट होता है कि मानव पूंजी मानव पूंजी निर्माण का देश के विकास एवं समृद्धि में, समृद्धि यानी कि आर्थिक संपन्नता में महत्वपूर्ण योगदान है, इसलिए दूसरे संसाधनों की भांति जनसंख्या भी एक संसाधन है। क्लियर है? कोई डाउट है? कोई शब्द हो ऐसा जो समझ में ना आया हो, कोई लाइन हो, कुछ भी हो, जल्दी से कमेंट करके बताइए, आपके हर एक सवाल का जवाब दिया जाएगा। ऑलराइट, लाइक शेयर बराबर से हो रहा है, चलें आगे। चलिए क्वेश्चन नंबर थर्टीन है, लघुत्तरीय प्रश्न है, मानव पूंजी का निर्माण किस प्रकार से किया जा सकता है? ह्यूमन कैपिटल को किस प्रकार से बनाया जा सकता है? ठीक है, देख लेते हैं इसको भी। मानव पूंजी का निर्माण निम्न प्रकार से किया जा सकता है। कैसे? मानव संसाधन अथवा मानव पूंजी निर्माण हेतु शिक्षा में निवेश किया जाना चाहिए। अगर आपको मानव संसाधन और मानव पूंजी का निर्माण करना है तो क्या करना होगा? शिक्षा में निवेश करना होगा, एजुकेशन में इन्वेस्टमेंट करना होगा, क्योंकि शिक्षित व्यक्ति जो है अधिक उत्पादक और कुशल होते हैं। शिक्षा के दम पर ही व्यक्ति नए नए इनोवेशन कर सकता है और बहुत अच्छे से, यानी जिस विषय की उसने शिक्षा ग्रहण की है उस क्षेत्र में बहुत अच्छे से काम कर सकता है। ऑलराइट, फिर दूसरा इन्वेस्टमेंट कहाँ करना है? एक तो करना है भाई साहब शिक्षा में, एजुकेशन में, दूसरा करना है स्वास्थ्य में यानी कि हेल्थ में। दूसरा इन्वेस्टमेंट कहाँ होगा? स्वास्थ्य में। तो स्वास्थ्य में निवेश करके मानव पूंजी का निर्माण किया जा सकता है। ठीक है, क्यों? क्योंकि स्वास्थ्य सबसे इंपॉर्टेंट है। अगर व्यक्ति शिक्षित है लेकिन उसकी हेल्थ अच्छी नहीं है तो वो काम कैसे कर पाएगा, कोई भी हो। तो सबसे ज्यादा इन्वेस्टमेंट किसमें जरूरी है? स्वास्थ्य सुविधाओं में बढ़ावा किया जाए, क्योंकि स्वस्थ व्यक्ति अस्वस्थ व्यक्ति की तुलना में अधिक उत्पादक होता है। एक हेल्दी पर्सन ही ज्यादा अच्छे से काम कर सकता है as comparison to unhealthy person. Alright, अगली बात क्या है? <clears throat> श्रमिकों के लिए प्रशिक्षण में निवेश कर उन्हें मानव पूंजी में परिवर्तित किया जा सकता है। जो श्रमिक हैं, ठीक है, काम करने वाले, जिसे भी, जिस किसी भी क्षेत्र में काम कर रहे हैं, अगर उन्हें प्रशिक्षण दिया जाए, ट्रेनिंग दी जाए, उस काम को करने की ट्रेनिंग दी जाए, ट्रेनिंग में इन्वेस्टमेंट किया जाए और उन व्यक्ति को, उन व्यक्तियों को या उन श्रमिकों को ज्यादा स्किल्ड बनाया जाए, ठीक है, तो उन श्रमिकों को मानव पूंजी में परिवर्तित किया जा सकता है और प्रशिक्षण से यानी कि ट्रेनिंग से उनकी कुशलता में वृद्धि होगी। आप ट्रेनिंग दो, उनकी स्किल बढ़ती जाएगी, वो और अच्छे से काम करेंगे। ठीक, फिर क्या है, विभिन्न क्षेत्रों में वैज्ञानिक अनुसंधान पर व्यय करके भी मानव पूंजी का निर्माण किया जा सकता है। क्या कहा है, वैज्ञानिक अनुसंधान पर व्यय करके भी मानव पूंजी का निर्माण किया जा सकता है। यानी कि हमारे देश के जो साइंटिस्ट हैं ज्यादा से ज्यादा रिसर्च करेंगे, सरकार उनको ज्यादा से ज्यादा चीजें प्रोवाइड कराएगी, तो क्या होगा, मानव पूंजी का निर्माण इससे भी हो सकता है। तो क्लियर है मानव पूंजी का निर्माण कैसे हो सकता है। शिक्षा में इन्वेस्टमेंट करना है, स्वास्थ्य में यानी कि हेल्थ और एजुकेशन दोनों में निवेश यानी कि इन्वेस्टमेंट करना है, वैज्ञानिक अनुसंधान में भी इन्वेस्टमेंट करना है। ऑलराइट, और ट्रेनिंग में कौन सी चार बातें लिखनी है? अगर आपसे पूछा जाए कि मानव पूंजी का निर्माण कैसे किया जाएगा, तो इन्वेस्टमेंट करना है शिक्षा में, स्वास्थ्य में, प्रशिक्षण में, और किसमें करना है, वैज्ञानिक अनुसंधान में। क्या करना है बताओ भाई, इन्वेस्टमेंट करना है। क्लियर है? चलें अगले सवाल की तरफ। चलिए क्वेश्चन नंबर 14 है, बेरोजगारी से आप क्या समझते हैं, किसे कहते हैं अनएम्प्लॉयमेंट? बताइए अनएम्प्लॉयमेंट किसे कहा जाता है, बेरोजगारी किसे कहा जाता है? कई बार बताया है बेरोजगारी को, बेरोजगारी की परिभाषा को। देखें आंसर, चलिए चलते हैं। देखें तो साधारण बोलचाल की भाषा में अगर हम बात करें तो बेरोजगारी का मतलब होता है कि किसी व्यक्ति को रोजगार प्राप्त नहीं है, यानी कि कोई व्यक्ति कोई भी काम नहीं कर रहा है जिससे पैसे मिले, उसको सैलरी आए, वेतन मिले, सीधी सी बात यह है। ठीक है, अब लेकिन दूसरे शब्दों में बात करें, एक परिभाषा के तौर पर हम बात करें तो उस व्यक्ति को काम नहीं मिलने से है जो काम करने के इच्छुक है, यानी कि कोई व्यक्ति एक निर्धारित वेतन पर, निर्धारित सैलरी पर काम करने के लिए इच्छुक है, लेकिन तब भी उसे काम नहीं मिल रहा है, तो उसे क्या कहा जाएगा? उसे कहा जाएगा बेरोजगार, या बेरो, उस परिस्थिति को कहा जाएगा बेरोजगारी। ऑलराइट, तो बेरोजगारी का अर्थ उस व्यक्ति को काम नहीं मिलने से है जो काम करने के इच्छुक है और योग्य है, काम करना चाहता है, काम करने के काबिल है, योग्यता है, क्वालिफिकेशन है, पर उसकी इच्छा एवं योग्यता के बाद भी उसे काम नहीं मिलता है। ठीक है, तो ये परिभाषा हो गई, ये साधारण बोलचाल की भाषा में जान लिया और ये जान लिया परिभाषा के तौर पर। ऑलराइट, फिर क्या है, यदि किसी व्यक्ति को काम मिला हुआ है परंतु उस काम से उस व्यक्ति के पूरे समय, शक्ति एवं योग्यता का उपयोग नहीं होता है तो उसे अर्ध बेरोजगारी कहा जाता है। एक और नया कंसेप्ट निकल के आया है भाई साहब, अर्ध बेरोजगारी। अब सुनो भाई, कोई व्यक्ति काम कर रहा है लेकिन लेकिन उस काम से उस व्यक्ति के पूरे समय, शक्ति एवं योग्यता का उपयोग नहीं होता है। काम तो मिल रहा है उसे, लेकिन उसके पूरे समय, शक्ति एवं योग्यता का उपयोग नहीं हो रहा है। उसकी क्वालिफिकेशन के हिसाब से उसको काम नहीं मिल रहा, उसकी शक्ति यानी कि उसकी पावर के हिसाब से उसे काम नहीं मिल रहा, उसके समय के हिसाब से उसे काम नहीं मिल रहा है, तो उसे क्या कहा जाएगा? अर्ध बेरोजगार कहा जाएगा। ऑलराइट, चलिए अब क्या है, क्वेश्चन नंबर 15 है, सांख्यिकी रूप में, सांख्यिकी रूप से भारत में बेरोजगारी की दर निम्न है, किंतु वास्तविकता में यह गंभीर समस्या है। कहा गया है कि आंकड़ों के अनुसार, सांख्यिकी यानी कि आंकड़ों के अनुसार भारत में बेरोजगारी की दर निम्न है, यानी कि क्या कहा गया है, जितना आंकड़ा सामने सरकार देती है कि बेरोजगारी धीरे धीरे कम हो रही है, लेकिन ऐसा नहीं है। सांख्यिकी रूप से सरकारी आंकड़ों के मुताबिक तो देश में बेरोजगारी कम दिखाई देती है, ठीक है, किंतु वास्तविकता में यह समस्या गंभीर है, स्पष्ट कीजिए। यानी सरकार ने अपनी फाइलों में कुछ और लिख के रखा है, लेकिन वास्तविकता कुछ और दिखाई देती है। क्या लगता है आपको, ये बात सही है? सरकार सही आंकड़े जारी करती है या नहीं करती है? क्योंकि सांख्यिकी की बात हो रही है, आंकड़ों की बात हो रही है, आंकड़े कौन जारी करेगा? सरकार जारी करेगी। बताइए जल्दी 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 बताइए, फिर एक बहुत अच्छी बात आपको सुनाऊंगी, ठीक है, देखें। चलिए, <clears throat> यदि सांख्यिकी आंकड़ों के आधार पर देखें तो भारत में बेरोजगारी की दर काफी कम है। अगर सांख्यिकी आंकड़ों की बात करें, सरकारी आंकड़ों की बात करें, स्टैटिस्टिक्स की बात करें, तो भारत में बेरोजगारी दर काफी कम है, ठीक है। हर साल आपको जो आंकड़े जारी करे जाते हैं उसमें हर साल बेरोजगारी का रेट, अनएम्प्लॉयमेंट का रेट जो है कम दिखाई देगा, किंतु वास्तविकता में बड़ी संख्या में निम्न आय और निम्न उत्पादकता वाले लोगों की गिनती नियोजित लोगों में करी जाती है। इस शब्द पर ध्यान देना, ये बात क्यों कही गई है, पहली बात क्यों कही गई है और पहली बात दूसरी बात से कैसे रिलेट करती है उस पर ध्यान देना। यदि सांख्यिकी आंकड़ों के आधार पर देखें तो भारत में बेरोजगारी कम दिखाई देती है। क्यों कम दिखाई देती है आंकड़ों के अनुसार? देखो, बड़ी संख्या में निम्न आय और निम्न उत्पादकता वाले लोगों की गिनती नियोजित लोगों में कर दी जाती है, जिनकी आय बहुत कम है, जिनकी प्रोडक्टिविटी उत्पादकता बहुत कम है, और उनको किसमें गिन लिया जाता है? नियोजित में गिन लिया जाता है कि अरे ये तो काम में लगे हुए हैं, ये कहाँ से बेरोजगार हैं। लेकिन क्या वास्तव में उन्हें उतना रोजगार प्राप्त हो रहा है जितनी उन्हें आवश्यकता है, जिसके काबिल वो हैं?
अब मजबूरन व्यक्ति कोई ना कोई काम तो करेगा, भले उसको उसकी योग्यता से, समय से, शक्ति से कम काम मिले, कम पैसा मिले, पर करेगा। तो उन लोगों को भी रोजगार के, रोजगार में लगा हुआ गिन लिया जाता है, यानी कि नियोजित गिन लिया जाता है, जिनकी बहुत ही कम आय है, ठीक है, और बहुत ही कम प्रोडक्टिविटी है, ठीक है। तो उस हिसाब से ये बात कही गई कि सांख्यिकी रूप से भारत में बेरोजगारी की दर कम है, ठीक है। अब क्या है, कुछ लोग पूरे वर्ष काम करते हुए प्रतीत होते हैं, किंतु वास्तव में उन्हें पूरा काम नहीं मिलता, ठीक है। कुछ लोग पूरे वर्ष काम करते हुए हमें दिखाई देते हैं, किंतु वास्तव में पूरा काम नहीं मिलता है। जैसे कि कृषि क्षेत्र की बात करें, प्रच्छन्न बेरोजगारी पाई जाती है, छिपी हुई बेरोजगारी पाई जाती है, काम में लगे हैं लेकिन प्रोडक्टिविटी उतनी नहीं है, पैसा उतना उन्हें नहीं मिलेगा, ठीक। उदाहरण के लिए देखो भाई, आ गया उदाहरण, कृषि में प्रच्छन्न बेरोजगारी पाई जाती है, यानी छिपी हुई बेरोजगारी पाई जाती है, अर्थात कृषि क्षेत्र में आवश्यकता से अधिक लोग काम कर रहे हैं, कृषि में आवश्यकता से अधिक लोग कार्य पर लगे हुए हैं। अतः वास्तविकता में देश में बहुत से लोगों के पास पूरा एवं योग्यता के अनुसार काम नहीं होता। क्या बात कही गई, वास्तव में ऐसा देखा जाता है कि बहुत से लोगों के पास पूरा और योग्यता के अनुसार कार्य नहीं होता तथा वे निम्न वर्ग में आते हैं, किंतु उन्हें बेरोजगार नहीं माना जाता है। कम आय है, कम प्रोडक्टिविटी है, ठीक है। तो अब एक तरफ तो दिख रहा है भाई ये काम है तो लगे हुए हैं, कुछ तो पैसा कमा रहे होंगे, यानी कि ये बेरोजगार नहीं है। लेकिन ऐसा गलत है, क्योंकि एक व्यक्ति को उसकी योग्यता के अनुसार, क्षमता के अनुसार पूरा रोजगार मिलना चाहिए। और बेरोजगारी की परिभाषा भी क्या कहती है कि जब किसी व्यक्ति को, ठीक है, उसकी योग्यता के अनुसार वो काम करने के इच्छुक है, लेकिन उसकी योग्यता के अनुसार निर्धारित वेतन पर काम नहीं मिलता है, तो उसे बेरोजगार कहा जाता है। ऑलराइट, तो यदि सांख्यिकी आंकड़ों के आधार पर देखें तो भारत में बेरोजगारी की दर काफी कम है, लेकिन वास्तविकता यह है कि बड़ी संख्या में निम्न आय और निम्न उत्पादकता वाले लोगों की गिनती नियोजित में करी जाती है। इस पे एक बहुत अच्छी लाइन मुझे याद आती है कि किसी बड़े कवि ने या शायर ने कही है कि तुम्हारी फाइलों में गांव का रंग गुलाबी है, लेकिन ये आंकड़े झूठे हैं, ये दावा किताबी है, ठीक है। तो ये जो आंकड़े दर्ज करे जाते हैं साल दर साल हर चीज के, वो आंकड़े वास्तव वास्तविक रूप में सच नहीं होते हैं। वास्तविकता यानी कि रियलिटी उससे कुछ हटके ही होती है। ऑलराइट, चलिए अब क्या कहानी है, क्वेश्चन नंबर 16 की बात करते हैं। जन्म दर एवं मृत्यु दर का क्या अभिप्राय है? जन्म दर और मृत्यु दर किसे कहते हैं? Birth rate and death rate से क्या मतलब है, देख लेते हैं। देखें, जन्म दर की सबसे पहले बात करें, जन्म दर का अभिप्राय एक विशेष अवधि में प्रति 1000 व्यक्तियों में जीवित जन्म लेने वाले शिशुओं की संख्या से है।
एक विशेष अवधि, वो विशेष अवधि क्या हो सकती है? एक वर्ष, ठीक है। एक वर्ष की अवधि में प्रति हजार व्यक्तियों में से जीवित जन्म लेने वाले शिशुओं की संख्या, और कितनी गिनी जाती है? जीरो से एक वर्ष गिनी जाती है, ठीक है। कितने में से? प्रति हजार में से, प्रति हजार में से, तो प्रति हजार में से जीरो से एक वर्ष से लेकर कितने बच्चे एक साल में जीवित रह पाए उसे कहा जाता है जन्म दर, ठीक। क्लियर हो गया कंसेप्ट? ये हो गया आपका जन्म दर का। अब क्या है? <coughs> डेथ रेट, मृत्यु दर से क्या अभिप्राय है? तो एक विशेष अवधि में प्रति एक हजार व्यक्तियों, व्यक्तियों में मरने वाले व्यक्तियों की संख्या से है, ठीक है। एक विशेष अवधि यानी कि वो अवधि यहां पर भी एक वर्ष की ली जाएगी, ठीक है। प्रति हजार व्यक्तियों में से कितने? प्रति हजार व्यक्तियों में से, प्रति हजार व्यक्तियों में से कितने व्यक्तियों की डेथ होती, प्रति हजार की बात हो रही है, ठीक है। जैसे कि अपन दस हजार की बात करें तो एक एक हजार करके टोटल दस हजार में से कितने व्यक्तियों की डेथ हो रही है, तो प्रति हजार में कितने, उसको डिवाइड कर लेंगे कि एक हजार में से इतने व्यक्तियों की डेथ हुई, फिर अगले एक हजार में से इतने व्यक्तियों की डेथ हुई, ठीक। उसी प्रकार से एक हजार बच्चों में से इतने बच्चे जिंदा बच पाए। बात आ रही समझ में? हजार शब्द का प्रयोग कैसे किया गया, प्रति हजार का मतलब क्या होता है, क्लियर। तो एक इन्ने हजार एक दायरा बना लिया काउंट करने के लिए ताकि आसानी हो, ठीक। <coughs> तो ये हो गया आपका जन्म दर और ये हो गया आपका मृत्यु दर। ऑलराइट, चलिए क्वेश्चन नंबर 17 है, मानव पूंजी निर्माण से अर्थव्यवस्था पर पड़ने वाले कोई चार सकारात्मक प्रभाव बताइए। मानव पूंजी निर्माण से अर्थव्यवस्था पर क्या सकारात्मक प्रभाव पड़ते हैं, ऐसे चार प्रभाव बताने हैं। ह्यूमन कैपिटल का आप निर्माण करते हो तो उस देश की इकोनॉमी पर क्या पॉजिटिव इंपैक्ट पड़ता है वो बताना है। दीर्घ उत्तरीय प्रश्न है, देख लेते हैं इसको भी। तो देखें, मानव पूंजी निर्माण से अधिक जनसंख्या को भी उत्पादन के साधन के रूप में परिवर्तित किया जा सकता है। क्या कहा गया है? मानव पूंजी निर्माण से अधिक जनसंख्या को भी उत्पादन के साधन के रूप में परिवर्तित किया जा सकता है। इस कंसेप्ट को हमने अभी कुछ क्वेश्चन पहले क्वेश्चन में सॉल्व भी किया था कि किस तरीके से अधिक जनसंख्या आपके लिए सकारात्मक हो सकती है। तो जितनी ज्यादा जनसंख्या आपके पास है उतनी ज्यादा जनसंख्या को आप शिक्षित करो, स्वस्थ रखो, शिक्षा और स्वास्थ्य यानी कि हेल्थ और एजुकेशन में इन्वेस्टमेंट करो तो क्या होगा, ज्यादा से ज्यादा जनसंख्या शिक्षित होगी, ठीक है। तो शिक्षित जनसंख्या एक अच्छे विकसित देश का निर्माण करेगी, आर्थिक विकास करेगी।
ऑलराइट, फिर क्या है? मानव पूंजी निर्माण से व्यक्तियों को अधिक उत्पादक एवं अधिक कुशल बनाया जा सकता है। जब आप मानव पूंजी का निर्माण करते हैं, यानी व्यक्ति को शिक्षित करते हैं और उनको स्वस्थ रखते हैं, तो उससे अधिक उत्पादक एवं अधिक कुशल बनाया जा सकता है। मानव पूंजी निर्माण के माध्यम से लोगों को रोजगार के अधिक अवसर उपलब्ध करवाए जा सकते हैं। ज्यादा से ज्यादा लोग रोजगार में लगे लगेंगे, ठीक है, जिससे देश में बेरोजगारी की समस्या का समाधान होगा, देश में बेरोजगारी नहीं रहेगी। फिर फिर क्या होगा? मानव पूंजी के निर्माण के फलस्वरूप मनुष्य उत्पादन के अन्य संसाधनों का अधिक कुशलता से उपयोग कर सकता है, जिससे उत्पादक एवं उत्पादकता में वृद्धि होगी। मानव पूंजी के निर्माण से क्या होगा? उत्पादन के अन्य संसाधन, यानी कि हमारी प्रकृति में जो भी प्राकृतिक संसाधन है उनका और अच्छे से यूज करके एक नए प्रोडक्ट में उसको कन्वर्ट कर पाएगा, ठीक है, <coughs> अधिक कुशलता से अधिक स्किल के साथ उसको उपयोग में ला पाएगा, जिससे प्रोडक्शन में वृद्धि होगी और प्रोडक्टिविटी भी बढ़ेगी। ऑलराइट, क्लियर है? तो मानव पूंजी निर्माण से अर्थव्यवस्था पर क्या प्रभाव पड़ सकते हैं, क्या सकारात्मक प्रभाव पड़ सकते हैं? क्लियर हो गई बात? ठीक है, क्या क्या हो गई? देखो, पहली बात तो ये है कि जनसंख्या जनसंख्या को मानव पूंजी में हम बदल सकते हैं, ठीक, जनसंख्या को मानव पूंजी में बदल सकते हैं। जनसंख्या को मानव पूंजी में बदलेंगे तो क्या होगा? जनसंख्या उत्पादक बनेगी। आसान और सटीक शब्दों में लिखना है, कम शब्दों में सटीक शब्दों में लिखें तो जनसंख्या उत्पादक बनेगी। दूसरी बात क्या आएगी? दूसरी बात आएगी, मानव पूंजी निर्माण से व्यक्तियों को अधिक उत्पादक एवं अधिक कुशल बनाया जा सकता है। जनसंख्या को कुशल बनाया जा सकता है या कुशल जनसंख्या का निर्माण, ठीक। फिर फिर क्या बात आ सकती है कि रोजगार ज्यादा मिलेगा, यानी बेरोजगारी कम होगी, बेरोजगारी कम होगी। और क्या होगा? और क्या होगा? मनुष्य अन्य संसाधनों का उपयोग अधिक कुशलता से कर पाएगा, संसाधनों का कुशलतापूर्वक प्रयोग, संसाधनों का कुशलतापूर्वक प्रयोग हो पाएगा। ऑलराइट, चलिए आगे की कहानी देखी जाए। यहां तक की बातें क्लियर हो गई।
बढ़े आगे, आगे भी है क्या? नहीं, नहीं है, चलते हैं फिर। हाँ जी, क्वेश्चन नंबर 18 है, शिक्षित माता पिता का बच्चों के भविष्य पर क्या प्रभाव पड़ता है? यानी कि पेरेंट्स शिक्षित हो, एजुकेटेड हो, तो उनका अपने बच्चों पर क्या प्रभाव पड़ता है, क्या इंपैक्ट पड़ता है, जाने इसको। चलिए, <coughs> शिक्षित माता पिता का बच्चों के भविष्य पर निम्न प्रभाव पड़ता है। क्या पड़ता है? मानव पूंजी निर्माण हेतु शिक्षा एक महत्वपूर्ण स्रोत है, यानी कि पेरेंट्स शिक्षित होंगे, उनके पास, पेरेंट्स के पास, माता पिता के पास <clears throat> मानव पूंजी है, तो अपने बच्चों को भी आ, वो एक मानव पूंजी के रूप में कन्वर्ट कर पाएंगे शिक्षा के माध्यम से। फिर <clears throat> किसी बच्चे के माता पिता शिक्षित हैं तो वे शिक्षा के महत्व को समझते हैं और शिक्षा पर ज्यादा निवेश करेंगे, शिक्षा पर ज्यादा से ज्यादा इन्वेस्टमेंट करेंगे। वे बच्चों को उचित पोषण और स्वच्छता के प्रति भी सचेत रहते हैं। ठीक है, बच्चों के उचित पोषण की हमें बच्चों को किस प्रकार का पोषण देना है, किस तरीके से उनको स्वस्थ रखना है, किस तरीके से उनको एक साफ वातावरण, स्वच्छ वातावरण प्रदान करवाना है। ठीक है, इस प्रकार वे अपने बच्चों की शिक्षा और अच्छे स्वास्थ्य की आवश्यकताओं का भी ध्यान रखते हैं। ऑलराइट, क्लियर है कहानी यहां तक की? मानव पूंजी निर्माण हेतु शिक्षा महत्वपूर्ण स्रोत है। किसी बच्चे के माता-पिता शिक्षित हैं तो वे अपने बच्चों की शिक्षा पर ज्यादा से ज्यादा इन्वेस्टमेंट करेंगे, बच्चों के उचित पोषण और स्वच्छता के प्रति भी सचेत रहेंगे और अपने बच्चों की शिक्षा और अच्छे स्वास्थ्य की आवश्यकताओं का भी ध्यान रखेंगे। और उनके बच्चे जो शिक्षित माता पिता हैं, उनके बच्चे बड़े होकर देश के लिए मानव पूंजी होते हैं, जिसका लाभ किसको मिलता है? पूरे समाज को मिलता है तथा स्वयं बच्चों को भी मिलता है। और वे अधिक उत्पादक एवं कुशल होते हैं, अतः उनकी आय भी अधिक होती है, जिससे उनका जीवन स्तर भी ऊंचा रहता है। ठीक है, चलिए ये बात हो गई। अब है क्वेश्चन नंबर 19, भारत में शिक्षा के विकास हेतु सरकार द्वारा किए गए प्रयासों को संक्षेप में बताइए। ठीक है, भारत सरकार ने शिक्षा के विकास में कौन-कौन से प्रयास करे हैं उनको संक्षेप में बताना है। देख लेते हैं। भारत में विभिन्न पंचवर्षीय योजनाओं में शिक्षा पर अधिक धनराशि व्यय करी गई है। ठीक है, पंचवर्षीय योजनाएं तो आप सभी जानते हैं, 5 ईयर प्लान जो कि 1951 से स्टार्ट हुए थे, तो शिक्षा को भी उसमें महत्व दिया गया था और शिक्षा के लिए भी पंचवर्षीय योजनाओं में अलग-अलग योजनाएं बनाई गई थी। शिक्षा पर भी पैसा सरकार ने खर्च किया था।
तो प्रथम पंचवर्षीय योजना में क्या हुआ था? प्रथम पंचवर्षीय योजना में शिक्षा पर एक सौ इक्यावन करोड़ रुपए का व्यय किया गया था। जो फर्स्ट फाइव ईयर प्लान था 1951 में जो बना था और कब तक चला था? पांच साल, यानी कि <coughs> 1956 1956 तक। ऑलराइट, और यह धनराशि ग्यारहवीं पंचवर्षीय योजना में बढ़कर सैंतीस, तीन हजार, सात सौ छियासठ पॉइंट नाइन जीरो करोड़ रुपए हो गई थी। पहली में कितना? एक सौ इक्यावन करोड़, और ग्यारहवीं में कितनी बढ़ गई थी? शिक्षा के क्षेत्र में सरकार का बजट कितना हो गया था? तीन हजार सात सौ छियासठ पॉइंट नाइन जीरो हो गया था, करोड़ हो गया था। फिर उसके बाद <coughs> सकल घरेलू उत्पाद के प्रतिशत के रूप में शिक्षा पर व्यय उन्नीस सौ इक्यावन बावन में 0.64 प्रतिशत से बढ़कर 2015-16 में 3 प्रतिशत हो गया था। अगर हम सकल घरेलू उत्पाद के रूप में जीडीपी के परसेंटेज के रूप में शिक्षा पर खर्च को लें तो उन्नीस सौ इक्यावन बावन में जो जहां मात्र 0.64% था, वही 2015-16 में कितना बढ़ गया? एक बजटीय अनुमान के अनुसार 3% बढ़ गया था। इसके अलावा और कौन से प्रयास करे गए थे? सर्व शिक्षा अभियान। सर्व शिक्षा अभियान का क्या उद्देश्य था? सर्व शिक्षा अभियान सभी को अनिवार्य शिक्षा प्रदान करवाने, सार्वभौमिक शिक्षा का अधिकार, ठीक है। सर्व शिक्षा अभियान, अभियान के अनुसार सार्वभौमिक शिक्षा का अधिकार, सार्वभौमिक शिक्षा का अधिकार जो है प्रदान किया गया, यानी कि सर्व शिक्षा अभियान सभी को अनिवार्य शिक्षा प्रदान करवाने की सिफारिश करता है, जो कि 6 से 14 वर्ष आयु निर्धारित करी गई थी। 6 से 14 वर्ष के सभी बच्चों को अनिवार्य शिक्षा देता है, अनिवार्य एवं निःशुल्क, ठीक है। क्या है? अनिवार्य एवं निःशुल्क शिक्षा, अनिवार्य एवं निःशुल्क शिक्षा, एकदम free education, compulsory and free education का प्रोविजन रखता है, ठीक। फिर एक और योजना चालू करी गई थी भाई साहब, मिड डे मील, ठीक है, मध्यान्ह भोजन योजना जिसे कहा जाता है, एमडीएम, ठीक है। तो बच्चों के पौष्टिक स्तर को बढ़ाने के लिए, पोषण स्तर को बढ़ाने के लिए बच्चों को पौष्टिक खाना मिले, पोषण, पोषक खाना, पोषण युक्त खाना मिले, उसके लिए मिड डे मील योजना शुरू करी गई थी। अब मिड डे मील योजना कैसे शुरू करी गई? बच्चे स्कूल में दोपहर तक रुके रहे, दोपहर को बच्चों को स्कूल में खाना दिया जाएगा, तो बच्चे क्या करेंगे? बच्चे ये सोचेंगे हमें पोषण युक्त खाना मिलेगा, अच्छा अच्छा खाना मिलेगा तो हम स्कूल जाएंगे और स्कूल में तब तक रुके रहेंगे। तो बच्चों की स्कूल में प्रतिशत को बढ़ाना, बच्चों की बच्चों की संख्या को स्कूल में बढ़ाना और बच्चों का ठहराव बनाना कि बच्चे रुके रहें, इसके लिए मिड डे मील योजना शुरू करी गई। और सभी जिलों में नवोदय विद्यालय भी खोले गए हैं, ठीक है। नवोदय विद्यालय की भी योजना लाई गई है। <clears throat> अब नवोदय विद्यालय क्या होते हैं? नवोदय विद्यालय फिफ्थ में, फिफ्थ क्लास में एक एंट्रेंस एग्जाम देना होता है नवोदय विद्यालय में एडमिशन के लिए, उसकी एक अलग से परीक्षा होती है और उस परीक्षा में जो बच्चा पास हो जाता है उसको नवोदय विद्यालय में भर्ती कर लिया जाता है और उसको बारहवीं तक की फ्री एजुकेशन और क्वालिटी एजुकेशन दी जाती है। फिर क्या है? <clears throat> फिर है, सरकार ने विभिन्न शिक्षण संस्थाओं का भी विस्तार किया है तथा देश में तकनीकी शिक्षा को प्रोत्साहित किया है। इस प्रकार से शिक्षा के क्षेत्र में शुरू से ही कई प्रकार के प्रयास करे जा रहे हैं, यानी कि मानव पूंजी में इन्वेस्टमेंट किया जा रहा है। आखिरी सवाल है आज का संक्षेप में, बेरोजगारी के प्रभाव बताइए। बताओ भाई, बेरोजगारी के क्या प्रभाव पड़ सकते हैं? देखें, चलिए। <coughs> तो बेरोजगारी की परिभाषा तो पता है, बेरोजगारी किस स्थिति को कहते हैं, यानी कि जब व्यक्ति काम करने के इच्छुक है एक निर्धारित वेतन पर, तब भी उसे काम नहीं मिलता है तो उसे बेरोजगार कहा जाता है और उस, उस स्थिति को बेरोजगारी यानी कि अनएम्प्लॉयमेंट कहा जाता है। ठीक, परिभाषा तो हो गई कि बेरोजगारी शब्द उस स्थिति को संदर्भित करता है जहां एक व्यक्ति सक्रिय रूप से रोजगार की तलाश करता है लेकिन काम पाने में असमर्थ होता है, उसे काम नहीं मिल पाता है। अब बेरोजगारी के प्रभाव क्या हो सकते हैं देखें तो भारत में बेरोजगारी एक प्रमुख समस्या है, ठीक है, तथा अर्थव्यवस्था पर बेरोजगारी के नकारात्मक प्रभाव पड़ते हैं। अब देश में अगर देश के लोगों को रोजगार नहीं मिल रहा, देश के युवाओं को पढ़ने लिखने के बाद भी रोजगार नहीं मिल रहा है, तो उसके नकारात्मक प्रभाव तो दिखाई देंगे। आर्थिक विकास कैसे होगा, यानी कि जब देश की एक बहुत बड़ी जनसंख्या, युवा जनसंख्या के पास उनका रोजगार नहीं है तो देश आर्थिक विकास कैसे कर पाएगा। फिर क्या है, बेरोजगारी के कारण मानवीय संसाधनों की बर्बादी होती है, ठीक है, तथा उत्पादक मानव संसाधन भी दायित्व में बदल जाते हैं। क्लियर हो रही है बात? इस बात को समझना, बेरोजगारी के कारण मानवीय संसाधनों की बर्बादी होती है। व्यक्ति शिक्षित है, स्वस्थ है, लेकिन उसे काम नहीं मिल रहा, तो जो मानव संसाधन है वो बेकार नहीं हो रहा। एक मानव जो शिक्षित है, स्वस्थ है, काम करने के समर्थ है, लेकिन तब भी उसको काम नहीं मिल रहा, तो क्या उसकी बर्बादी नहीं हो रही? हमारे देश के मानव संसाधन की बर्बादी हो रही है। और उत्पादक मानव संसाधन है, यानी कि जिस मानव संसाधन को, जिस ह्यूमन को काम मिलना था, जो खुद उत्पादन करता, प्रोडक्ट बनाता, अपनी अपनी पूरी क्षमता लगाता, अपनी पूरी सोच समझ लगाता, अपनी शिक्षा का प्रयोग करता, अपनी स्किल का प्रयोग करता, ठीक है, तो वो उत्पादक के रूप में उभरता कि नहीं उभरता, ठीक है। अब वही उत्पादक मानव संसाधन दायित्व में बदल जाता है कि उसकी ही जिम्मेदारी देश के ऊपर आ जाती है। क्लियर हो रही है बात? तो भाई देश का क्या कर्तव्य है, सरकार का क्या कर्तव्य है? रोजगार के साधन सभी के लिए उनकी योग्यता के अनुसार उपलब्ध करवाना। अब क्या है, लोग बेरोजगारी के कारण अपने व अपने परिवार का भरण पोषण ठीक प्रकार से नहीं कर पाते। लोग बेरोजगार हैं, अब बेरोजगार हैं यानी कि पैसा कमाने का साधन नहीं, पैसा कमाने का साधन नहीं, पैसा उनके पास आएगा नहीं तो वे अपने परिवार का भरण पोषण कैसे करेंगे, परिवार को क्या खिलाएंगे, कैसे पालेंगे, कैसे पढ़ाएंगे, कैसे उनके स्वास्थ्य को ठीक रख पाएंगे। तो ये सारे प्रभाव जो हैं बेरोजगारी के हमें देखने को मिलते हैं। ऑल राइट, कोई डाउट? अगला क्या है, बेरोजगारी से निर्धनता एवं अन्य सामाजिक बुराइयों को बढ़ावा मिलता है। अब व्यक्ति बेरोजगार है, उसके पास पैसा नहीं आएगा तो गरीबी तो होगी, <clears throat> दिनों दिन उसका पैसा जो भी है वो कम होता जाएगा, गरीबी बढ़ती जाएगी और अन्य सामाजिक बुराइयां। अब व्यक्ति के पास पैसा है नहीं, रोजगार का साधन है नहीं, तो अन्य सामाजिक बुराइयां यानी कि चोरी, डकैती, लूटपाट जैसी बुराइयां पैदा होंगी कि नहीं होंगी? बिल्कुल होंगी। फिर क्या है, बेरोजगारी का अर्थव्यवस्था के विकास एवं समृद्धि पर बुरा प्रभाव पड़ता है। अगर व्यक्ति बेरोजगार है, अर्थव्यवस्था का विकास कैसे होगा? नहीं होगा। फिर इस कारण समाज के जीवन की गुणवत्ता पर बुरा प्रभाव पड़ता है बेरोजगारी का। ये सारे प्रभाव हैं। अब बेरोजगारी के सकारात्मक प्रभाव तो हो नहीं सकते। हमसे पूछा था कि बेरोजगारी के प्रभाव बताइए, तो सीधी सी बात है कि बेरोजगारी एक बुराई है, एक बुरी चीज है जिसमें लोगों को रोजगार नहीं मिल रहा, तो उसके नकारात्मक प्रभाव ही होंगे। तो आपको सीधे से लिख देने हैं जितने भी नकारात्मक प्रभाव आपसे बनते हैं। ऑलराइट, चला जाए। कोई डाउट हो तो जल्दी से आपको कमेंट सेक्शन में बताना है, आपके हर एक सवाल का जवाब दिया जाएगा। चलें, चलिए, तो आज का ये सेशन मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन का ये सेशन यहीं पर खत्म होता है। मिलते हैं जल्दी ही अगले सेशन में इस चैप्टर के कंप्लीट चैप्टर रिवीजन के साथ। अगर बाकी के वीडियोस इस चैप्टर के नहीं देखे हैं तो जल्दी से जाइए और बाकी के वीडियोस भी अटेंड कर लीजिए। नोटिफिकेशन बेल आइकन को प्रेस कर देना है, जैसे ही Next Video अपलोड होता है आपको तुरंत उसका नोटिफिकेशन मिल जाए और आप उसे तुरंत ज्वाइन कर पाए।
<coughs> अगर आप हमारे डेली के लाइव सेशन और रिकॉर्डेड सेशन से जुड़ना चाहते हैं, सारी चीजें उपलब्ध है मैग्नेट ब्रेन्स के यूट्यूब चैनल, वेबसाइट और एप्लीकेशन पर। मैग्नेट ब्रेन्स इंडिया का number one hundred percent free online education platform है। इसके अलावा अगर आप ई बुक्स नोट्स भी चाहते हैं, उसकी लिंक भी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दी गई है, वहां से आप अवेल कर सकते हैं। हमारे पास आपके लिए कई सारे टॉप कोर्सेज हिंदी और इंग्लिश दोनों मीडियम में उपलब्ध है। cbse board, Delhi board, bihar board, UP board, mp board, Rajasthan board के सिलेबस को कवर कराया जाता है और कई सारे स्पेशल कोर्सेज हैं, वैदिक मैथ्स, क्रैश कोर्स और स्पोकन इंग्लिश। और इतने सारे कोर्सेज एक ही सिंगल प्लेटफॉर्म पर हाई क्वालिटी एजुकेशन के साथ, फुल्ली ऑर्गेनाइज कंप्लीट कोर्स के साथ एकदम फ्री ऑफ कॉस्ट आपको प्रोवाइड कराए जा रहे हैं। यानी किसी भी कोर्स को पढ़ने के लिए आपको किसी भी तरीके के सब्सक्रिप्शन को परचेस करने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि सारी चीज़ें फ्री ऑफ कॉस्ट अवेलेबल हैं। मैग्नेट ब्रेन्स यूट्यूब के अलावा अदर सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म जैसे कि Facebook, Instagram, Twitter, Telegram, WhatsApp पर भी उपलब्ध है। आप हमें वहां भी फॉलो कर सकते हैं, वहां से भी सारी जानकारी प्राप्त कर सकते हैं। तो आज के सेशन को ज्यादा से ज्यादा लाइक और शेयर करते हुए चैनल को सब्सक्राइब भी करना है। हमारे साथ बने रहिए, जुड़े रहिए, पढ़ते रहिए, खुश रहिए। Thank you so much.